हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम फिर से एक वीडियो आपका लेके आए हैं जिससे आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जीत सकते हैं। और आज का वीडियो जैसे कि मैंने हाईलाइट करके दिखा दिया, ओमान डी टेन का ही है और वो है QUT versus BOB के बीच के मैच का। जैसे कि मैंने हाईलाइट करके दिखाया उस पर क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो भी कोई बात नहीं, नीचे आपको क्रिएट अ टीम का ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन my team पर जाके दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो दोस्तों साथ ही साथ कल का मतलब मैं बताता रहता हूँ कि पिछले प्रेडिक्शन जाके देख सकते हैं, कल का भी प्रेडिक्शन जाके देख सकते हैं दोस्तों। मेन टीम के 634 पॉइंट थे और मेरे, मेरे ख्याल से 550 के आसपास कुछ तो भी पॉइंट थे, यानी फिर से हम एक बार फिर से काफ़ी करीब थे ग्रैंड लीग जीतने के। अ, सिर्फ मेरे कप्तान अ, थोड़ा गलत साबित हो गया। अगर जो प्लेयर मैंने मतलब टीम में लिया था और ड्रीम टीम का और मेरा अगर एक रहता था तो शायद हम ड्रीम टीम की ग्रैंड लीग भी जीत सकते थे। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले अगर बात करें कीपिंग में तो यहाँ पे कुल मिला के तीन अच्छे खासे ऑप्शन है, लेकिन मैं इसमें से दो को ही शामिल, शामिल करूँगा, क्योंकि जो ये, अ, सूरज है, सूरज कुमार, इनका परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो 5-6 मैचेस हो चुके हैं इस सीरीज़ के, लेकिन एक ही मैच में इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। फिर भी अगर आप इनको लेना चाहें तो ले सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल तो मैं इन दोनों को लूँगा, जैसे कि ए रऊफ़ को लूँगा और ए अहमद को लूँगा, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। अ, इसके बाद बैटिंग पर चलते तो यहाँ पे चार बल्लेबाजों के साथ मैं जाऊँगा, जे सिंह के साथ जाऊँगा, एस खान के साथ जाऊँगा, एच मिर्ज़ा के साथ जाऊँगा, एच अनवर के साथ भी मैं जाऊंगा। तो इस तरह से चार ऐसे आप बैट्समैन है दोस्तों, इनका परफॉर्मेंस अभी तक ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहा है, तो इसीलिए इन चारों के साथ मैं इस टीम में ज़रूर जाऊंगा। ये अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है हमारे पास, हालांकि पूरे के पूरे जो ऑलराउंडर से प्लेइंग इलेवन में शामिल भी रह रहे, लेकिन हम सबको नहीं ले सकते। अभी फ़िलहाल तो मैं चार बैट्समैन और दो कीपर तो ले चुका हूँ, इसीलिए इन दोनों दो ही ऑलराउंडर मैं यहाँ पे ले सकता हूँ। उसमें एस महमूद को मैंने लिया है और ए खान को मैंने लिया है, क्योंकि ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस है अदरवाइज अदर्स प्लेयर से अगर देखा जाए, कंपेयर किया जाए तो इनका परफॉर्मेंस कंसिस्टेंस भी रहा है और ज़्यादा बेटर भी रहा है, तो इसीलिए इन दोनों को लूँगा। अगर गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पे ए खान है, एस बुक्का पट्टनम को ले रहा हूँ और जी चंद्रशेखर को भी ले रहा हूँ। यहाँ पे तो और भी कुछ ज़्यादा ऑप्शन है दोस्तों, तीन चार ऑप्शन और भी है, लेकिन अभी फ़िलहाल तो हमारी टीम तो बन चुकी है, तो अभी फ़िलहाल इनको हमें नहीं, हम इन्हें नहीं ले सकते।
तो हमें अभी फ़िलहाल तो चलना होगा, नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा और देखना होगा कि कैप्टन और वाइस कैप्टन यहाँ पे किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इस टीम का कैप्टन ए खान को बनाया, वाइस कैप्टन जे सिंह को बनाया। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों और परफॉर्मेंस भी ज़्यादा बढ़िया रहा है। अब चलते हैं टीम प्रीव्यू करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, शुरुआत में ही मैं दो कीपर के साथ जा रहा हूँ, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, और दोनों का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है और कंसिस्टेंस भी कंसिस्टेंसी भी अगर देखेंगे तो बेटर रही है। अगर बात करें तीसरा भी एक कीपर है सूरज कुमार, लेकिन उनका परफॉर्मेंस कुछ भी खास नहीं है। चार पाँच मैचों में एक ही मैच में वो अच्छा कर पाए, इसीलिए इस टीम में तो मैं इनको नहीं लूँगा। अगली दो टीमों में देखते हैं क्या कर सकते हैं। अगर बात करें यहाँ पर मैं ए अहमद और ए रऊफ, इन दोनों के साथ जा रहा हूँ एज ए विकेट कीपर। और इसके बाद बैटिंग में भी मैंने चार ऐसे बैट्समैन ले लिए जो कि आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं, आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। एस खान है, जे सिंह है, एच अनवर है, एच मिर्ज़ा है। इस तरह से चार ऐसे बैट्समैन हैं जिनका अभी अभी तक इस पूरे सीरीज़ में काफ़ी ओवरऑल अच्छा परफॉर्मेंस रहा है और ज़रूर आप इनके साथ जाएंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा भी हो सकता है। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो देख सकते हैं यहाँ पर, तो ये जो एस महमूद और ए खान जो हमने ऑलराउंडर्स लिए है दोस्तों, ये काफ़ी बढ़िया है और अच्छा परफॉर्मेंस भी करते आए हैं और कंसिस्टेंसी भी अच्छी रखी है इन्होंने। अगर बात करें गेंदबाजी के तो एस बुक्कापट्टनम को ले रहा हूँ, जी चंद्रशेखर को ले रहा हूँ, ए खान को ले रहा हूँ। तो कुल मिला के हमारी पूरी की पूरी टीम आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया बनी है और कोई यहाँ पे हमने रिस्क भी नहीं लिया है। तो यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ए खान को मैं कैप्टन बना रहा हूँ, जे सिंह को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, जे सिंह को कैप्टन और ए खान को वाइस कैप्टन। लेकिन परफॉर्मेंस यहाँ पे इन दोनों का भी अगर कर कंपेयर किया जाए तो ज़्यादा बेटर रहा है ए खान का। और साथ ही साथ इस दूसरा रीज़न इनको वो कैप्टन बनाने का ये भी है कि ये ऑलराउंडर है, बैटिंग में और बॉलिंग में हमें दोनों में डबल पॉइंट दे सकते हैं, इसीलिए इनको कैप्टन बनाना ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो हमें ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। लेकिन जे सिंह को वाइस कैप्टन करने के पीछे बैट्स बैटिंग ही कर सकते हैं और कुछ फील्डिंग में अगर पॉइंट देते तो वहाँ पे दे सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने ऐसे किया है। अगर आप करना चाहे उल्टा तो भी कर सकते हैं, या फिर आप तीन से भी ज़्यादा टीमें लगाते हैं तो जे सिंह को भी कहीं ना कहीं कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। दूसरी टीम की अगर बात करें तो मैं ए रऊफ के साथ जा रहा हूँ एज विकेट कीपर, बाकी किसी और के साथ अभी फ़िलहाल तो नहीं जाऊंगा। अगर फिर भी आप जाना चाहे तो जा सकते हैं। लेकिन बैटिंग की बात करें तो जय सिंह को ऑफकोर्स रखूंगा, एस खान को इस टीम में रखूंगा और एच अनवर को टीम में रखूंगा। तीन ही बैट्समैन यहाँ पे लूँगा, एक ही कीपर मैं यहाँ पे लूँगा। बैटिंग के बाद ऑलराउंडर की बात करें तो यहाँ पे मेरे पास इस बार सबसे ज़्यादा ऑप्शन रहने वाले, ए चौरीना को ले रहा हूँ, उसके बाद ए मधुवत्ता को भी ले रहा हूँ, उसके बाद एस महमूद को ले रहा हूँ, ए खान को ले रहा हूँ। चारों ऐसे ऑलराउंडर्स ले रहा हूँ जो दोस्तों इनका हाँ अभी मैंने जो पहले चार दो ऑलराउंडर्स लिए थे उनका परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है और कंसिस्टेंसी भी ज़्यादा बेटर रही है। लेकिन आ, इन दोनों का भी परफॉर्मेंस ओवरऑल ओवरऑल जी हाँ दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहा है। तो इसीलिए इन चारों के साथ अगर आप एक टीम में जाएंगे तो आपको फ़ायदा हो सकता है। ये चारों के चारों अच्छे खासे पॉइंट आपको दे सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो ए खान को लूँगा, एस बुक्का पट्टनम को लूँगा और एफ भट्ट को लूँगा। यहाँ पे ये भी अच्छे खासे गेंदबाज है, ज़रूर आप इनके भी साथ जा सकते हैं, इनके ऊपर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो कुल मिला के फिर से हमारी दूसरी टीम भी तैयार हो चुकी है। नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे एच अनवर को कैप्टन और एस खान को वाइस कैप्टन, ये भी काफ़ी बढ़िया जोड़ी रहने वाली दोस्तों और हिट भी हो सकती है। अभी फ़िलहाल टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो आप देखेंगे एच रऊफ को मैंने एज विकेट कीपर लिया है, बाकी किसी और को मैं इस टीम में अभी फ़िलहाल विकेट कीपर के साथ नहीं लूँगा। अगर बात करें तीन बैट्समैन की तो यहाँ पे एस खान है मेरे पास, जे सिंह है और एच अनवर है। तीनों के तीनों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इसके अलावा मैंने यहाँ पर थोड़ा और भी हटके सोचा है और चार ऑलराउंडर इस टीम में लिए। हालांकि कुछ का परफॉर्मेंस अच्छा है, कुछ का परफॉर्मेंस ठीक ठाक है, फिर भी इन चारों के साथ मैं ज़रूर जाऊँगा क्योंकि चारों के चारों बेस्ट बेस्ट ऑलराउंडर्स है दोस्तों। ऐसा नहीं कि ये अच्छा नहीं है, काफ़ी मतलब एक्सपीरियंस भी है और अच्छा परफॉर्मेंस कर भी सकते हैं अगली मैच में। ऐसा नहीं कि हर बार ये ख़राब ही खेलेंगे। तो इनको मतलब ओवरऑल अगर परफॉर्मेंस देखा जाए तो इन चारों का अच्छा ही रहा है, लेकिन कुछ का आ, मतलब कुछ मैचेस में काफ़ी अच्छा रहा है, कुछ मैचेस में कुछ भी खास नहीं रहा। लेकिन फिर भी इन चारों के साथ जाना हमें काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकता है क्योंकि काफ़ी कम लोग लेंगे इन सबको। और सोचिए अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस कर देते तो हमें काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करा के दे सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है दोस्तों कि ये जो चार ऑलराउंडर से बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अगर अच्छा परफॉर्मेंस करके दे देते तो हमें आज ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता, इसीलिए इन चारों को साथ में मैंने ले लिया। अगर बात करें गेंदबाजी की तो एफ भट्ट है, एस बुक्का पट्टनम को लिया, ए खान को लिया है। काफ़ी ज़बरदस्त है तीनों की तीनों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जाएंगे तो भी काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। तो पहली टीम तो मैंने आपको ऑफकोर्स पहली टीम ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए सजेस्ट की थी, लेकिन इस टीम को मैं ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा मोस्टली, और फिर भी अगर आप लगाना चाहें तो स्मॉल लीग के लिए भी लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप दोनों जो अभी तक तीनों इनफैक्ट तीनों जो टीमें हैं ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर लगाइएगा, और अगर एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद अगर आप स्मॉल लीग लगाना चाहें तो ज़रूर स्मॉल लीग लगा सकते हैं अभी तक के दो टीमों में। जी हाँ दोस्तों, पहली और दूसरी टीम में स्मॉल लीग ज़रूर लगा सकते हैं एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद। तीसरी की बात करें तो मुझे नहीं लगता कि इसको आपको ज़रूरत ज़रूरत है स्मॉल लीग के लिए यूज़ करने की। अभी फ़िलहाल कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे एच अनवर को कैप्टन बना रहा हूँ और एस खान को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट बैट्समैन है, दोनों को दोनों बहुत ही बढ़िया और कंसिस्टेंस परफॉर्मेंस कर रहे हैं तो काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन आपको ये जिता भी सकते हैं, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। काफ़ी अच्छे बैटिंग और स्ट्राइक रेट भी अच्छा खासा रख सकते हैं ये। अब चलते हैं इस टीम को भी क्लोज करते हैं। तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ जो कि और भी अच्छी बनी है। हालांकि मैं इसको सजेस्ट करूँगा सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी नहीं सजेस्ट करूँगा। अब बात करते हैं, मैंने पहली टीम में दो कीपर लिए थे, ए रऊफ़ और ए अहमद। दूसरी में ए रऊफ़ को लिया था, तीसरी में ए अहमद को लूँगा। फिर से बता दूं, यहाँ पे सूरज कुमार को अगर आप लेना चाहे तो ज़रूर ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन परफॉर्मेंस एक ही मैच में अच्छा रहा है पाँच छः मैचेस में, तो इसीलिए मैं इनको नहीं ले रहा हूँ। फिर भी अगर आप चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ए अहमद के साथ ही जाऊँगा। बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पे ए खान थ्री को ले रहा हूँ, उसके बाद एच मिर्ज़ा को ले रहा हूँ और एच अनवर को ले रहा हूँ। तो यहाँ पे भी एक चेंज मैंने ऑलरेडी फिर से कर लिया है। अगर यहाँ पे बात करें तो तीन अच्छे खासे बैट्समैन मैंने लिए, लेकिन एक चेंज कर लिया है, एक खान थ्री को लिया है। हाँ, थोड़ा रिस्की है लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। आप ज़रूर एक हाथ टीम में इनको ले सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। एक ऑलराउंडर पर चलते हैं तो फिर से दो ही ऑलराउंडर मैं लूँगा, एस महमूद को लूँगा और ए खान को लूँगा। इन दोनों को मैं किसी भी टीम में नहीं छोड़ रहा हूँ, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे ए ऑडबेरा को मैं इस टीम में, तीनों टीमों में नहीं ले पाया। अगर इनको भी आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो पहली शुरुआत के मैचेस कुछ अच्छा, मतलब ठीक ठाक रहा था, उसके बाद से तो ये लगातार डाउन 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 ही परफॉर्मेंस कर रहे हैं। इसके वजह से हमारे पास पांच गेंदबाज होने वाले हैं दोस्तों। ए खान को भी लूँगा मैं, उसके बाद जी चंद्रशेखरा को भी लूँगा, बट को भी लूँगा, एम अंसारी और एम बी मोहम्मद। इस तरह से पांच ऐसे गेंदबाज हैं जिनका ओवरऑल इस सीरीज़ में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस रहा है और आपको ग्रैंड लीग जिता भी सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा के ही दे सकते हैं। अब हमें फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करना है और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा कि इस टीम का कैप्टन एस महमूद और वाइस कैप्टन बी मोहम्मद को बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बढ़िया है दोस्तों, आप ज़रूर इन दोनों के साथ जा सकते हैं। एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन इनको चूज़ कर सकते हैं। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू करते हैं तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कीपिंग में मैंने ए अहमद को ले लिया है। इसके अलावा तीन बैट्समैन है, A Khan three, H Mirza, H Anwar. इस तरह से तीन ऐसे बैट्समैन हैं जो कि आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। इसके बाद अगर बात करें तो एस महमूद है, ए खान है, ये दोनों भी बेस्ट है दोस्तों। ज़रूर आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं, इनको अपनी टीम में ज़रूर, हर टीम में लेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे सबसे अटपटा सा जो है तो यहाँ पे मैं पांच गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ए खान, ए बट, बी मोहम्मद और जी चंद्रशेखर और एम अंसारी। इस तरह से चार पांच ऐसे गेंदबाज ले रहा हूँ जिससे कि आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। कोई भी विकेट ले आपको पॉइंट ज़रूर मिलने वाले हैं, तो इसीलिए थोड़ा हटके लेकिन काफ़ी ज़्यादा नहीं कहूँगा मैं, थोड़ा रिस्की ज़रूर कहूँगा।
मैंने ये किया है। तो कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, फिर पहले बता चुका हूँ, फिर भी बता देता हूँ कि इसे सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। क्योंकि दोस्तों थोड़ा ज़्यादा रिस्की मैच टीम है और ये रिस्क अगर आप ग्रैंड लीग में लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, और अगर स्मॉल लीग में लेते हैं तो आपको ज़्यादा नुकसान हो सकता है। लेकिन ग्रैंड लीग आप इस टीम से जीत भी सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। इसीलिए यहाँ पर मैंने इस तरह से टीम बनाई है। कुल मिला के टीम तो काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। ऑफकोर्स कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे मैंने एक अच्छे खासे ऑलराउंडर एस महमूद को कैप्टन बनाया, जो कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट देगा और आपको ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट देकर अच्छी खासी लीग जिता सकता है। तो वही भी बी मोहम्मद को इस टीम का वाइस कैप्टन बना बना रहा हूँ। ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं, इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इनफैक्ट अगर मैं आप और भी तीन टीमें भी टीमों से ज़्यादा लगाते हैं तो इनको कहीं ना कहीं कैप्टन भी आप ज़रूर बना सकते हैं। तो कुल मिला के अच्छी खासी टीम बन चुकी है, इसे भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं, तो आप ज़रूर चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, दिक्कत हो सकती है। तो आ, एक दो चेंज कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, ज़्यादा मत कीजिएगा। I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे, आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पर आप किसको ले सकते हैं, या फिर कुछ और अपडेट रहती है तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।